हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं स्वाति आप लोगों का स्वागत करती हूँ ड्यूका एकेडमी में दोस्तों। तो आज हम क्लास 10th का थर्ड चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है? ये बहुत ही प्यारी स्टोरी है। ये स्टोरी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो पहला पार्ट आप लोगों को आज मैं बताने जा रही हूँ और सुनाने जा रही हूँ। ये बहुत ही प्यारी स्टोरी है, इसे एज अ स्टोरी ही सुनिएगा क्योंकि ये स्टोरी ही है और आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है, ठीक है? तो जो चैप्टर का नाम है वो है Two Stories About Flying, ठीक है? दो स्टोरीज फ्लाइंग के बारे में, ठीक है? तो आज आप लोगों को पहली स्टोरी बताने जा रही हूँ। पहली स्टोरी जो है उसका नाम है HIS FIRST FLIGHT, okay? Story का नाम है HIS FIRST FLIGHT और जो इसके पोएट है उनका नाम है Liam o' Flaherty, ओके? तो ये जो स्टोरी है वो सीगल के बारे में है। एक बर्ड होती है सीगल, उसके बारे में ये पूरी स्टोरी है, ओके? तो जो सीगल है वो कुछ इस तरीके से दिखती है, ये देखिए इस तरीके से सीगल दिखती है। उसकी जो चोंच है वो इतनी बड़ी होती है, वो अपनी चोंच से जो है वो फिश पकड़ती है, फिश पकड़ने के काम आती है। उसकी जो चोंच होती है वो इस तरीके से दिखती है। वो नदी के किनारे, अ, जो बर्ड्स है वो दिख जाएँगे आप लोगों को, या फिर कहीं माउंटेन्स पे भी दिख सकती है, ठीक है? ज्यादातर ये नदी के किनारे ही रहती है। तो इसी की स्टोरी मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, ठीक है? तो जो स्टोरी है वो है सीगल के बारे में। और इसकी पहले मैं आप लोगों को बता दूं, सीगल के मेंबर्स थे, सीगल की फैमिली में 6 मेंबर्स थे, ठीक है? तो इसकी फैमिली में 6 मेंबर्स थे, लोग थे। इसके मम्मी पापा थे, ये था सीगल, छोटू सीगल, और इसकी छोटी सिस्टर थी और 2 बड़े भाई थे इससे, ओके? तो ये स्टोरी कुछ इस तरीके से है। इस स्टोरी से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो आपने बचपन में देखा होगा कि जब हम साइकिल चलाते हैं तो हमें बैलेंस की कितनी ज़रूरत होती है, हम कितना डरते हैं साइकिल चलाते वक्त कि कहीं हमारा बैलेंस ना बिगड़ जाए और हम गिर ना जाए और हमें चोट ना लग जाए, ठीक है? तो हमें सहारा कौन देता है? हमारे पेरेंट्स देते हैं या फिर हमारे दोस्त देते हैं। और साइकिल के पीछे क्या लगा देते हैं? उसका सपोर्टर लगा देते हैं। होता है ना, साइकिल होती है उसके पीछे 2 सपोर्टर होता है, उससे हम अच्छे से चला लेते हैं, उससे बैलेंस बिगड़ने का डर नहीं होता है हमें। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं तो वो सपोर्टर को हमें हटाना होता है और खुद से प्रैक्टिस करनी होती है जिससे हम गिरे ना। तो वही ये स्टोरी कुछ इसी प्रकार से है। ये जो सीगल होता है, छोटू सीगल, जिसके 2 बड़े भाई होते हैं और एक छोटी सिस्टर होती है, तो क्या होता है कि जो बड़े भाई और जो छोटी सिस्टर होती है वो उड़ लेते हैं, ठीक है, वो उड़ पाते हैं अच्छे से क्योंकि ये बर्ड्स है तो बर्ड्स का काम क्या होता है, उड़ना ही होता है उनका काम, तो वो कहीं भी उड़ सकती है। अब हमारे पास तो पंख नहीं है जिससे कि हम उड़ सके, तो इनके पास जो पंख होते हैं उससे ये उड़ते हैं। और जो छोटू सीगल होता है ना उसको बहुत डर लगता है उड़ने से, उसको बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि जब वो उड़ेगा ना तो वो नीचे गिर जाएगा और उसकी हड्डी टूट जाएगी। तो ये लगता है, ऐसा लगता है कि वो बचेगा ही नहीं जब वो उड़ने लगेगा। तो ऐसा नहीं होता है क्योंकि वो बर्ड है, उसके मन में डर है। जैसे साइकिल चलाते वक्त हमारे मन में डर होता है कि कहीं हमारा बैलेंस ना बिगड़ जाए और हम गिर ना जाए, उसी प्रकार उसी तरीके से इस छोटू सीगल के मन में भी डर बैठ गया था कि ना ये जब जैसी उड़ेगा ना तो नीचे गिर जाएगा। तो इसके पेरेंट्स थे, जो मम्मी पापा थे, वो बहुत ज़्यादा परेशान थे इससे। उन्होंने बहुत ट्राई किया, बहुत सिखाने का ट्राई किया कि बेटा अब तो उड़ जा, बेटा अब तो उड़ जा, लेकिन ये उड़ता ही नहीं था। तो इतना डर था, इतना खौफ था कि ये उड़ता ही नहीं था, ठीक है। तो क्या होता है, एक लेज होता है, एक चोटी होती है माउंटेन की, वो ये ना हमेशा उड़ने की कोशिश करता है, उसके किनारे पे आ जाता है माउंटेन के, और वहां से कोशिश करता है कि काश मैं उड़ पाऊँ, ठीक है। उड़ने की कोशिश करता है लेकिन उसको ये लगता है कि ये ना नीचे नदी में गिर जाएगा, ठीक है। लेकिन जो इसके बड़े भाई होते हैं जो और छोटी सिस्टर होती है वो तो उड़ने लगते हैं, वो इससे एक दिन पहले ही उड़ना सीख जाते हैं और वो अच्छे से उड़ने लगते हैं। ये देखता है अरे भैया जो मेरी छोटी सिस्टर है वो भी उड़ने लग गई। तो इसके मम्मी पापा बोलते हैं बेटा अब तो शर्म कर ले, लेकिन ऑफ कोर्स उसमें डर बैठ गया है इस छोटू से सीगल में, तो ये उड़ ही नहीं पाता, ये डर की वजह से उड़ ही नहीं पाता है। लेकिन जो इसके बड़े भाई और छोटी सिस्टर और मम्मी पापा होते हैं वो उड़ने लगते हैं और वो ना खाने की तलाश करते हैं, खाना निकालते हैं नदी में से, फिश ढूंढ ढूंढ के खाते हैं अच्छे से। और ये उन सबको देख रहा होता है कि कितने मज़े कर रहे हैं वो लोग, कितना चहक रहे हैं, अ, सारे हवा में उड़ रहे हैं, कोई अ, मछली पकड़ रहा है और सारे खेल रहे हैं एक साथ, ठीक है। लेकिन जो मैं हूँ, छोटू सीगल सोचता है कि जो मैं हूँ वो तो बैठा हुआ हूँ डर के मारे और उड़ ही नहीं पाता, मैं ये डर कैसे निकालूं अपने मन से, ठीक है। एक अ, एक जो इसका बड़ा भाई होता है ना सीगल का, वो ना एक फिश पकड़ता है, हेरिंग नाम की फिश होती है, वो पकड़ता है और वो खा लेता है पकड़ के, ठीक है। जो इसके पेरेंट्स होते हैं और जो इसके सिस्टर होती है जो इसकी और भाई होता है, वो बहुत प्राउड फील करते हैं जो इसके पेरेंट्स, वाह बेटा क्या काम किया है। जैसे हमारे पेरेंट्स नहीं होते, हम अच्छा सा काम कर देते हैं तो हमारे पेरेंट्स बोलते हैं अरे वाह बेटे, वाह बेटी, क्या अच्छा काम किया है तूने। तो यही प्राउड मोमेंट था उन पेरेंट्स के लिए। उस, उसके भाई ने जो फिश पकड़ी थी, खाई थी, उसे खुद से पकड़ के किसी की हेल्प लिए बिना, अपने मम्मी पापा की या किसी भी भाई बहन की हेल्प लिए बिना, वो बहुत प्राउड मोमेंट था उसके पेरेंट्स के लिए कि आज तो हमारे बेटे ने क्या काम कर दिया है, नाम कर दिया है हमारा।
तो लेकिन अ, जो छोटू सीगल होता है वो देखता है कि काश मैं भी ये कर पाता, मैं भी ये फिश पकड़ पाता, लेकिन मैं तो ये कर ही नहीं सकता कि मेरे मन में डर बैठ गया है, मैं तो उड़ ही नहीं सकता, ठीक है। तो देखिए देखिए ये ये जो लेज होती है ना पहाड़ी की, यहाँ से ये हमेशा ये छोटू सीगल उड़ने की कोशिश करता है, उड़ नहीं पाता है बट लेकिन क्या होता है हमेशा ये सोचता है और अ, कि मैं कैसे उड़ूं, मैं कैसे उड़ूं। तो इसके मम्मी पापा सोचते हैं जब भाई का प्राउड मोमेंट हो रहा होता है तो मम्मी पापा बोलते हैं कि ये बेटा है जिसने हमें इतना प्राउड मोमेंट फील करवाया है, और एक वो है छोटू सीगल को बोलते हैं कि वो तो उड़ ही नहीं पाता है, कायर है, टॉन्ट मारते हैं, ताना मारते हैं एक तरीके से अपने बेटे को, तो उड़ ही नहीं पाता है, कितनी ट्राई किया तुझे उड़ाने के लिए बट तू उड़ ही नहीं पाता है। तो एक तरीके के टॉन्ट मारते हैं, उसको बुरा लगता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो उड़ने की कोशिश करता है, नहीं उड़ पाता, तो वो जाके ना अ, पहाड़ी में एक होल होता है, एक अ, गड्ढा टाइप होता है, तो उसमें जाके सो जाता है, उसी में अ, वो रहते हैं वो सब, तो उसमें जाके सो जाता है। और उसके जो ज- सारे फैमिली मेंबर्स थे वो सारे उड़ते हैं, खाना भी खा लेते हैं, और जो सारे फैमिली मेंबर्स हैं ना वो उड़ के चले जाते हैं, ठीक है। वो कहाँ उड़ के चले जाते हैं, ये आप लोगों को दिख रहा है ये चोटी, ऐसी चोटी अ, दूसरी साइड ऑपोजिट साइड में थी, तो उड़ के उस तरफ चले जाते हैं। और वो जो छोटू सीगल है वो देखता रहता है कि ये सब तो उड़ के चले गए हैं, ठीक है। और उसको खाना भी नहीं मिलता है, खाना ही नहीं देते हैं। उसके मम्मी पापा बोलते हैं कि अगर तू खुद से ढूंढेगा खाना ना तो खाइयो, हम तुझे खाना देंगे ही नहीं। उसके मम्मी पापा बोलते हैं कि अगर तू नहीं उड़ेगा ना तो तुझे बिल्कुल खाना नहीं देंगे हम। चल क्या करे, अब तो वो सोचता है कि अरे मेरे को खाना ही नहीं मिलेगा, अब मैं क्या करूँ। तो फिर वो अब अ, सोचता रहता है, फिर क्या कहते हैं उसके मन में डर बैठा हुआ है, वो बहुत ट्राई भी करता है उड़ने की, बट वो नहीं उड़ पाता है। किस डर की वजह से, कहीं वो नीचे नदी में ना गिर जाए, कहीं उसकी हड्डियाँ ना टूट जाए, वो सोचता है। अरे भाई वो बर्ड है, वो उड़ सकता है, उसके पास दो विंग्स है, उससे फ्लाई कर सकता है वो। तो उसकी मम्मी पापा ये बोल के चले जाते हैं कि अगर तू नहीं उड़ा ते खाना हम देंगे ही नहीं, अगर तूने खुद से उड़ के और खाना नहीं ढूंढा तो, ठीक है। लेकिन उसके मम्मी पापा ऐसा ही करते हैं, उसके मम्मी पापा ना ऑपोजिट साइड में चले जाते हैं, उस पहाड़ के, उस जो चोटी होती है उसके ऑपोजिट साइड में चले जाते हैं, और उसके भाई बहन भी उधर ही होते हैं। और वो सब अ, छोटू सीगल देखता है कि पहाड़ी से कि अरे मेरे भाई बहन और मम्मी पापा तो खा रहे खाना अच्छे से और मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। और वो भूखा होता है, उसको खाना नहीं देते उसके मम्मी पापा, बिल्कुल भूखा होता है, उसको खाना ही नहीं देते। और छोटू सीगल क्या देखता है, वो देखता है कि जो उसके भाई बहन है वो फिशेस पकड़ रहे हैं, उड़ रहे हैं, अ, खेल रहे हैं, चहचहा रहे हैं, और उसके पापा अपने पंख होते हैं ना, बर्ड्स के पंख होते हैं फ्लाइंग करने वाले, उड़ने वाले, तो उसको ना साफ कर रहे होते हैं उसके पापा, अपने पंख को क्लीन करते हैं, साफ करते हैं। और उसकी मम्मी जो होती है वो क्या करती है, वो अपनी जो चोंच होती है, इनकी दिख रहा है आपको, इनकी ना चोंच होती है, इससे ही वो मछली पकड़ते हैं, तो उस ना पत्थर पे रगड़ के वो उसको नुकीली करती है। जैसे बहुत लोग चाकू को रगड़ते हैं और उसको नुकीली नहीं करते, वैसे ही कि मम्मी पत्थर पे अपनी चोंच रगड़ती है और उसको क्या करती है, नुकीली करती है, शार्प करती है, ठीक है, जिससे कि वो फिशेस अच्छे से पकड़ पाए और अगर काटने हो तो हिस्से भी कर पाए अपनी फैमिली मेंबर। वो ये सब देखता है, वो कहता है अरे किसी का ध्यान ही नहीं है मेरी तरफ। जो छोटू सीगल होता है वो कहता है अरे किसी का तो ध्यान ही नहीं है मेरी तरफ, अब मैं क्या करूँ। तो वो ना एक ट्रिक सोचता है, वो सोचता है कि ना मुझे कुछ करना होगा जिससे जो मेरी पूरी फैमिली है ना उन सबका ध्यान मेरे ऊपर आए। तो वो पता है क्या करता है, वो ना जाता है और ना एक पैर पे अ, खड़ा होके सो जाता है। जो बर्ड्स होती है ना वो एक पैर पे अ, खड़े होके और फिर सोती है। तो वो भी ऐसा ही करता है, सोने की एक्टिंग कर रहा था लेकिन छोटू सीगल वो एक्चुअली में नहीं सोता, असली में नहीं सोता, वो सोने की एक्टिंग करता है जिससे कि जो उसके फैमिली मेंबर्स है किसी का ध्यान तो रहे जाए उसके ऊपर। वो ये सोचता है अरे मेरी तरफ भी तो देख लो, मुझे खाना नहीं दिया है, मुझे भी तो खाना दे दो, सब मजे से खा रहे हो और मुझे ही खाना नहीं मिला है। तो वो यही एक्टिंग करता है, किसी का ध्यान नहीं जाता उस पे। उसके पापा पंख साफ करते हैं अपने, भाई बहन उसके खेल रहे होते हैं, कोई ध्यान नहीं देता। पर जो उसकी मदर होती है, मम्मी होती है, का ध्यान उस अपने बेटे पे चला जाता है। अब मम्मी है, मम्मी का तो है ही कि मेरा बेटा भूखा है और मैं ऐसे खा रही हूँ और अ, सारे बच्चे मेरे खा रहे हैं बट मेरा एक अकेला बेटा भूखा है। तो माँ है तो माँ का ध्यान तो चला ही जाएगा, ठीक है। तो मम्मी का ध्यान चला गया उस पे, छोटू सीगल पे। तो वो जो सोचता है वो सोचता है चलो किसी का ध्यान तो गया मेरे ऊपर, चलो मेरी मम्मी का ध्यान तो गया। वो क्या करती है, वो ना उड़ के आती है और अपनी चोंच के अंदर फिश फंसा के आती है, ठीक है। तो छोटू सीगल कहता है कि ये फिश ना मेरे लिए ही लेके आ रही है मम्मी, और ना ये ना चोंच खोल लेता है अपनी। तो उसकी चोंच होती है उसको खोल लेता है ताकि जो मम्मी अगर फिश फेंके तो वो कैच कर ले और खा ले उसे। तो उसकी मम्मी दूर से खड़ी होती है, उड़ रही होती है और फिश होता है उनके मुंह में। वो फिर बोलती है कि अगर तू नहीं उड़ा तो तेरे को खाना ही नहीं मिलेगा। वो फिर बोलता है अरे ये क्या बात हुई मम्मी, ये क्या बात हुई, अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं वो। तो जो उसकी मम्मी है उसकी चोंच जो खोली होती है छोटू सी गले के पास से लेके चली जाती है उस फिश को, पर उसके मुंह में नहीं देती है। तो जो सीगल होता है वो सोचता है अरे ये क्या हो गया, ये क्या बात हुई, ये तो मजाक हो गया मेरे साथ। फिर दूसरी बार भी उसकी मम्मी आती है, वही करती है, सेम चीज करती है, उसकी चोंच के अंदर से ही लेके चली जाती है उस फिश को।
सोच में वो पकड़ ही नहीं पाता है। वो सोचता है, वो इतना भूखा होता है, वो सोचता है मुझे किसी भी तरह खाने को मिल जाए, बट उसकी मम्मी उसको नहीं देती है। वो फिर ना बहुत तेजी से क्या करता है, वो कहता है नहीं मुझे तो खाना खाना है, अब भूखा है। तो उसकी मम्मी की भी एक ट्रिक थी इसमें, जिससे कि उसका बेटा उड़ पाए। उसकी मम्मी जब तीसरी बार आती है ना फिश को लेके, तो वो तेजी से भाग के पहाड़ी जो दिख रही है ना ये, इससे उड़ने लगता है, ऐसा ही करता है, इससे उड़ने लगता है। और कहाँ पे पहुँच जाता है, ये हवा में उड़ने लगता है, हवा में पहुँच जाता है। जैसे ये हवा में पहुँचता है छोटू सीगल, ये देखता है कि अरे नीचे तो नदी है, मैं तो हवा में उड़ रहा हूँ। ये इसका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है उसी टाइम, और ये ना नीचे उ- नीचे अ, गिरने लगता है। लेकिन ये तो बर्ड है ना, तो ये अपने पंख फैला के उड़ने लगता है, तो फिर ये हवा में आ जाता है। ये कहता है कि मैं तो उड़ भी सकता हूँ, मैं उड़ने लग गया, ठीक है। अपनी फैमिली को दिखाता है, बहुत इतराने लगता है कि अरे मैं तो उड़ने लग गया। और इसकी फैमिली जब देखती है उसको कि मम्मी पापा जो उसके भाई बहन थे सब उसको देखते हैं, तो बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं उस टाइम पे कि चलो हमारा जो नालायक बेटा था वो भी काम का है, वो भी उड़ रहा है। अब उसको हमने कितना सिखाया बट चलो वो उड़ने लगा। और ये सब किसकी वजह से होता है, ये सब छोटू सीगल की मम्मी की वजह से होता है। उन्होंने ही वो ट्रिक अपनाई थी खाने की, उसको भूखा रखा ताकि उसकी भूख बढ़े और वो कुछ ऐसा करे जिससे वो उड़ने लगे। तो उसकी मम्मी ने जो भी ट्रिक अपनाई बिल्कुल सही अपनाई। छोटू सीगल होता है वो उड़ने लगता है आसमान में। और जैसे ही, जैसे आपने देखा होगा जब हमें साइकिल चलाने आ जाती है बिना कि किसी सपोर्ट के, किसी जो सपोर्ट कर, कर रहे होते हैं हमें साइकिल पकड़ के चलाते हैं, तो वो जब हमें छोड़ देते हैं वो सपोर्ट हट जाता है, तो जैसे ही हम सीख जाते हैं साइकिल चलाना तो कितना, कितनी खुशी मिलती है कि चलो हमें साइकिल चलाने आ गई, और हम बहुत मज़े से चलाते रहते हैं साइकिल बहुत देर तक, जितनी भी देर हो जाए। छोटू सीगल भी ऐसे ही कर रहा था, वो भी ना हवा में उड़ता रहता है, उड़ता रहता है और बहुत तेज तेज उड़ता है, कहता है कि मैं तो अब उड़ने लग गया, खुशी से झूमने लगता है, ठीक है। वो फिर फिश भी पकड़ता है। और एक टाइम ऐसा आता है जब छोटू सीगल थक जाता है, थक जाता है तो ना उसको नदी में, नदी में बैठना नहीं आ रहा था। नदी में बैठते हैं, एक फ्लो होता है उस पर बैठते हैं और फिर वो फिश पकड़ते हैं, ठीक है। वो ये करने में डर लग रहा था और जो सारे उसकी फैमिली मेंबर्स थे वो थक गए थे, वो ऐसा ही बैठ जाते हैं नदी के ऊपर, अ, जो बर्ड होती है वो फ्लाई करती हुई बैठती है, लेकिन जो छोटा सीगल होता है उसको डर लगता है, वो कोशिश करता है बट वो भी बैठ जाता है और फिर फिश भी पकड़ता है, फिश भी खाता है। तो ऐसे ही उस छोटू सीगल ने अपनी पहली फ्लाइट ली, ठीक है। तो इस चैप्टर का इसलिए नाम है his first flight.
ने अपनी पहली उड़ान भरी। किसने भरी? उस छोटू से सीगल ने, जिसके मन में इतना ज्यादा डर बैठ गया था कि वो तो उड़ ही नहीं सकता, वो कभी उड़ेगा ही नहीं। तो लेकिन वो डर उसके पेरेंट्स ने हटाया, उसकी मदर ने वो ट्रिक अपनाई जिससे कि वो डर हटा और वो उड़ने भी लग गया। ठीक है, तो इस स्टोरी से हमें ये सीखने को मिलता है दोस्तों कि अगर हम किसी चीज से डर रहे हैं और अगर उस पे डर के आगे जीत है, ये भी है कि डर के आगे जीत है, अगर हम कोशिश करें उस चीज के लिए तो हम क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। हम बहुत कुछ कर सकते हैं, वो हमारे आत्मविश्वास पे निर्भर है, वो हमारी कोशिश पे निर्भर है। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ आप लोगों का फर्स्ट पार्ट इस चैप्टर का खत्म होता है। मैं आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट बताऊंगी नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।